ए आई पी पी एजियस्ट इमिग्रेशन प्रोग्राम एवर एवर फॉर कैनेडा जाना चाहरे हैं इस प्रोग्राम के बारे में चलिए स्टार्ट करते हैं असलाम अलेकुम मेरा नाम कैसर है और आज इस वीडियो में हम सबसे आसान तरीका सीखेंगे कैनेडा की इमिग्रेशन में और वो है AIPP प्रोग्राम इसके बारे में बात करने का मकसद ये भी है कि ये प्रोग्राम अब एक्स्टेंड हो चुका है 2021 तक और क्या बता ये उससे आगे भी जाए मगर इस वक्त कम असकम तीन सालों के लिए हमारे पास ये प्रोग्राम अवेलिबल है फुल फॉर्म है जी अट्लांटिक इमिग्रेशन पाइलेट प्रोग्राम केनड़ा के लिए बहुत सबूरत दे रहा है अब इसके दर सबूरत क्या है वो तमाम पॉइंट्स जो वीग पॉइंट्स बनके सामने आते हैं हमारे लिए लोगों के लिए जो उनकी जो हम प्रोसेसिंग करते हैं वहीं पर यह एड्रेस करता यह प्रोग्राम और इंतहाई शानर प्रोग्राम है आपने स्टेप बाइस टेप देखना है गुदारिश यह है कि पूरा प्रोग्राम देखिएगा आप लोग करिये रहे हैं कि सिर्फ टाइटल देखकर आप फून कर देते हैं कि आपने कुछ वीडियो बनाई है उसके बारे में ब्रीफ कर दें बहुत जुलम की बात है यह वीडियो ही ब्रीफिंग के लिए है यह वीडियो ही डिटेल के लिए है और स्टेप बाइस देखेंगे तो समझ में आती रहेगी कि मैं CRS points की बात कर रहा हूं जिसके लिए मैं assessment की बात करता हूं आप लोगों से यहां पर points scoring का मामला है ही नहीं तो यह बहुत बड़ी बात है कि मैं आपसे कह रहा हूं कि आपको points पूरे नहीं करने बलके आपको points check ही नहीं करने तो सबसे पहला point है no point system उसके बाद है कि यह program आपको तीन सालों के लिए 2021 तक available है एक और वी point जो आपका होता है अक्सर वकास सामने हमारे आता है that is IELTS IELTS के अंदर मैं यह तो नहीं कह सकता कि यह मैं आज को exempt कर रहा हूं मगर बहुत ही low score के उपर सबसे पहले तो यह मालूम कर लीजिए कि जर्नल करना है आपको जर्नल IELTS करना है speaking के अंदर 4 writing के अंदर 4 listening के अंदर 4.5 and reading के अंदर 3.5 काबले कबूल score होगा that is very low एक आम आदमी भी five band ले आता है मगर यह score बहुत कम है तालीम की जो आखरी हद है that is metric यानि कम असकम metric आपको होना चाहिए और बहुत ही कम पैसे दिखा कर bank account में आप जा सकते हैं या आपको पास बराबर कैनेडियन के तकरीवन 3 लाक रुपे हों पाकिस्तानी या 3000 डॉलर हों कैनेडियन as equal to 3000 कैनेडियन डॉलर आप वो दिखा कर अपनी immigration करवा सकते हैं स्किल बेस के ऊपर आप नर्स हैं आप डॉक्टर हैं आप इंजीनियर हैं आप कुक हैं आप शेफ हैं यानि कि आप बुचर हैं आप किसी भी ऐसे plumber हैं आप ट्रक ड्राइवर हैं आप किसी भी पेशे को बिन्या दुनाकर इस प्रोग्राम का हिसा बन सकते हैं और सबसे बड़ी बात किसे जो अकसर लोगों का विक पॉइंट रहा है यहां पर आड्रेस कर रहा हूं वह यह कि आपको पर्मनन्ट रिस्डंस हिप मिलेगी आपको पर्पियार मिलेगा नहीं Game Fairman ナंस छिप मिलेगी not for you but for your whole family यानि कि आपको अगर ये प्रोग्राम आफर हो रहा है तो ये अकेले नहीं हो रहा है तो आप अपनी फैमिली के साथ ही मूफ करेंगे अब जब आप फैमिली के साथ मूफ करेंगे तो सबसे पहला जो मसला आता है जो अक्सर मुझे वर्टसप के उपर भी सवाल करते हैं और यूट्यूब भी सवाल करते हैं कि मैं उतरने के बाद कहां जाओंगा अभी तो मतलब जाहरे बात है लेकिन पहले बाद तो विजए क्यों होनी चाहिए आप वहीं पर जाएंगे यह कौन परवाइड करेंगा सेटिल्मेंट प्लाइन परवाइडर जो हैं वो आपको परवाइड करेंगे और इस कंट्री में एक दो नहीं है काफी सेटिल्मेंट जो गवर्रमेंट की निक्षा आते हैं फंड़े इदारे वो आपको करके देंगे अब इस उडियो में हम उसको बिगबात करेंगे कैसे होगा लेकिन आपको उनके अंदर भी अपनी रिजिश्शन करानी होगी वो आपको प्रोग्राम को लेके चलते हैं रिजिश्शन के बाद और आपके लिए तमाम मामदात करते ही हैं अकोमडेशन का भी इंतिजाम करते हैं एक और चीज़ आपना सूनी होगी यहें कि लोग वीडियोज देखते हैं बाते डोमते हैं निकालते हैं तो कहते हैं कि लिन्या कौन करेगा लिन्या कहां से आएगा लिनिया का चीज होती है तो लिनिया जो है उसकी फिकर आप नहीं करनी है इस प्रोग्राम में तो लिनिया है यह नहीं तो इसको आउट कर दें तो इस जो मार्किट असेस्मेंट है जिसमें यह तैह होता है कि यह बंदा क्यों कैनेडा आना चाहता है या आएगा या आ सकता है तो उस program से अपने आपको बहर कर दें कि लिने गार तो आपको लें दिन हाई ली इसमें तो इसलिए हम इसको ऐसको डिसकस नहीं करूँगा कि आपने उसका discuss भी करना है आगे चलतेजी अब बात करते हैं कि step by step हम को इसको किस तरीके से join कर सकते हैं किस तरीके से हम यह Atlantic Immigration Pilot Program का हिस्सा बन सकते हैं और किन-किन सुबों में बन सकते हैं तो सबसे पहले आपको अपना IELTS कम्प्लीट करना है Bands में आपको बता चुका हूँ IELTS कम्प्लीट करना है और जो आपके Academical Qualifications हैं उसका आपने ECA Report भी लेनी है ECA Report WES से भी ले सकते हैं चार-पांच और भी हैं लेकिन WES जो है वो जादा authentic माना जाता है फिर आपको अपने लिए जॉब find out करनी है जैसे Burns Week Canada है Burns Week Canada से आप यह जॉब हासल कर सकते हैं और apply कर सकते हैं अब वो जॉब हासल करनी के लिए अगर आप living in nd.ca पर आजाएं तो बहाँ पर आप दिखेंगे कि वहाँ पर सारे जो employer है वो job offer नहीं कर रहे होते हैं उसको आप यह करेंगे कि शॉटकट यह है कि आप indeed.ca पर आएंगे और indeed.ca के ओपर आप अपनी जो आपकी field है तो आप वो लिखेंगे और आपने कहा जाना है तो आप डालते हैं कि आप डाक्टर और आइम इंजिनियर और आइम वेटर और आइम कुक तो आप अप नवासोशा में डालेंगे उसको नवासोशा-immigration.com avelible है इंडीड.ca से जोब चेक करेंगे और उसको आप वेरिफाइंगे नवासोशा-immigration.com से कि आया ये employer वहाँ पर authorized यानि कि authentic है के नहीं अगर उसका नाम वहाँ पर है तो आप उसके उपर apply कर दीजिए हर एक को नहीं डाल सकते है आप से भी इस तरीके से जो princeadwardiceland.ca वो भी यह काम करता है और new foundled और end laborator भी यही काम करता है इसकी जो website है government.gov.nl.ca है अब यह तमाम जितनी भी links हैं जितनी भी मैंने को बताएं links of course उन्हें fast बताएं हैं वजह उसकी यह है कि मैं तमाम links मैं दे रहा हूं description box के अंदर आप step by step वहाँ से उठा के देख सकते हैं इस वीडियो को एक बार ये दो बार देख लें ताकि आपको समझ में आए और link उठा कर वहाँ पर उसको apply कीजेगा तो दोनों को आपस में जोड़िएगा वीडियो को उन link से जोड़िएगा ता आपको clear हो जाएगा किस तरी के से उसको अपने program को लेके चलना है बहुत दी शानदार program है और आसानी के साथ अपनी immigration के आसान तरी program में जो कि अभी लेवल है आपके पास आप इसका फाइदा उठा सकते हैं और इसका फाइदा उठाईए उमीद करता हूँ आपको वीडियो का फाइदा हुआ होगा और बजाए मुझसे वाटसब पर डिटेल लेने के इस डिटेल आप वीडियो से ले लिया करें हमेशा अलाहाफिस